कहा जाता है कि मनुष्य योनी सभी योनियों में श्रेष्ट है उत्तम है यूँ चूकि वो बाते कर सकता है विचार कर सकता है या वो अविश्कार कर सकता है अध्भुद्यंत्र बना सकता है नहीं, चुकि मनुष्य के भीतर करुणा, चेतना और सदभाव वास करते हैं सामान्य था हर प्राणी योनियों की चार उद्देश होते हैं सोना, अपनी भूख मिटाना, अपना शेत्र बनाना और संतान की उत्पत्ती करना किन्तु मनुष्य योनी श्रेष्ट इसलिए है, चुकि अपनी भूख मिटाने के साथ साथ वो प्रयास करता है कि औरों की भूख भी मिटे सब लोग मिल जुल कर विकास करें, वो समिष्ठी के लिए सोचता है, अपने आप चरना तो पशु की प्रविर्टी होती है परन्तु दूसरे के लिए स्वयम का बलिदान कर देना, दूसरे के दुख को समझने की करुणा, यही प्रविर्टी एक मनुष्य को भिन्न बनाती है जिस दिन मनुष्य के भीतर करुणा लुप्त हो जाएगी, उस दिन वो मनुष्य सामान ने पशु बन कर रह जाएगा कभी कभी ऐसा नहीं लगता कि सब कुछ होते हुए भी आप को कुछ और चाहिए, यह मिल जाए तो वो चाहिए यदि आपको ऐसा आसंतोश अनुभव होता है तो इसमें कोई आपत्ती नहीं है चुकि संतुष्ट हो जाना मनुष्य का स्वभाव ही नहीं है और इसी कारण पानव ने सभी जीवों में सबसे अधिक विकास किया इसी लिए मनुष्य ने आर्थिक और शक्ती रूप से व्रिध्धी कि संपन्नता बढ़ती गई ज्यान बढ़ता कि अर्थाद विकास के लिए असंतोश बहुत अवश्यक है परन्तु समस्या तब उत्पन होती है जब ये असंतोश इर्षा में बदल जाता है जब आप स्वयम की संपत्ती अर्जित करने की अपेक्षा ये प्रयास करने लगते हैं कि आपके प्रतिद्वंदी की संपत्ती अधिक ना रहे तब ये असंतोश इर्षा में बदल जाता है और यही इर्षा जन देती है अपराद को शड्यंत्र को तो प्रश्ण ये उठता है कि इस इर्षा से बचा कैसे जाए और इसका केवल एक ही उपाए जब प्रयास अपने साथ साथ दूसरों के विकास का भी हो तब जाकर इर्षा समाप्त होती है और प्रारंब होता है आनंद का वास्तवेक विकास का हमारा शरीर प्रकृति का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है जो हमें भाव गुण और वस्तूओं का बोध कराती हैं हमारे पास आखें नाख स्पर्ष के लिए तवचा है कान है और जीभा है सबका भिन्विन्न नकार है आखोंसे देखना कानों से सुनना नतनों से स्वास लेना, त्वचा से स्वर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना, परनतु क्या आपने कभी सोचा? कि प्रकृति ने हमें दो आखे दी, दो नतने दी, दो कान दी, इस परश के लिए ये पूरा शरीर दी, परनतु जीवा केवल एक दी, ऐसा क्यों? क्योंकि प्रकृती चाहती है कि हम देखे अधिक, सुने अधिक और ज्ञान अधिक अर्जित करें, बोले कम क्योंकि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रण देता है, स्मरन रखिएगा मनुष्य सुन्दर्ता से आकर्शित होता है, उससे प्रेम करता है और असुन्दर को देता है ऐसा होता है ना, क्या आप ऐसा नहीं करते हैं, करते हैं तो सुन्दर और असुन्दर की परिभाशा क्या है, इस आकर्शन और विकर्शन का कारण क्या है कभी सोचा है, कभी सोचा है कि जिससे आप प्रेम करते हैं, जिसके प्रती आप आकर्शित होते हैं, अचानक से उसके लिए मन में वित्ष्णा आ जाती है, और जिसके प्रती घ्रणा होती है, उसके लिए एका एक आपके मन में प्रेम उमणाता है, कारण है द्रिष्टि कौन चुकि सुन्दर्ता आपके मन में होती, आपके सोच में होती, आपके दृष्टी कोन में होती इसलिए किसी को कीचड में खिला हुआ कमल सुन्दर लगता है और किसी को निर्मल चंद्रमा में भी कलंख का धबबा दिख जाता है यदि आपको सुन्दरता अनुभफ करनी हर पल आनंद में रहना है तो अपने दृष्टि गोण को सुन्दर बनाएं और अपने आप सब उच्छ सुन्दर बन जाएगा सागर तो आप सभी ने देखा होगा बाहर से कितना उन्मुख और भीतर से कितना शान उसकी बलशाली लहरो को देखकर ऐसा लगता है कि मानों वो सब कुछ चूर चूर कर देगी परन्तु उसके गर्भ में ना जाने कितने अंदेखे अंजान जीव पलते हैं उसके भीतर मोती मुक्ता जन्म लेता है सागर एक है परन्तु उस सागर को लेकर के हमारी प्रकृती भिन्न भिन्न होती है कोई उसमें तैरता है तो कोई उसकी लहरों का आस्वादन करता है कोई उसमें अपने पाउ भिगोता है तो कोई उसके भीतर जाकर मोती मुक्ता बाहर ले आता है तो कोई टट पर बैठ कर सागर की लहरों को निहारता है कोई उसमें जीवन का आरंब देखता है तो कोई उसमें अपने जीवन का अंत देखता है सागर एक है परन्तु हमारी प्रकृति की अनुसार सागर की प्रकृति भी बदल जाती है इसी प्रकार जीवन है सब के लिए समा है परंतु उस जीवन में आपको प्रसनता देखनी है प्रसनता पानी है या आपको पाना है अफसाद ये आप पर निर्वर करता है विश्वास ये केवल शब्द नहीं ये वो नीव है जिस पर मनुष्य का जीवन तिका हुआ है किन्तु आज या तो हम किसी पर अविश्वास करते हैं या फिर किसी पर अंधविश्वास दोनों ही परस्थित्या घातक होती है चुकि जहाँ अविश्वास हमारे मन में भय और आज सुरक्षा को जन देता है वहीं अंधविश्वास आकरोश को तो प्रश्व ये उठता है कि विश्वास की परिभाशा क्या है विश्वास की परिभाशा जाननी है तो अपने मन से पूछिए पहले स्वयम पर विश्वास कीजिए कि आप इस संसार के सबसे महत्वपून व्यक्ती है और ये विश्वास आपको अपनी शक्ती का ज्यान करवाएगा और शक्ती अपने उत्तर दाइद्व का और फिर अपने आं लक्ष मिल जाएगा मार्क मिल जाएगा मनुष्य अपना जीवन विश्वास पर जीता है परन तू विश्वास किसका तनिक सोचिये किस पर विश्वास है आपको महापुर्शो की कही बातों पर ग्रंथों में लिखे ज्यान पर माता पिता की सीख पर या मित्रों के दिये गए निर्देशों पर या फिर मेरी कही बातों पर ये सब विश्वास अपून है जब तक आपको स्वयम पर विश्वास ना हो यदि विश्वास करना है तो पहले अविश्वास करने के विज्वास को भी सीखना चाहिए आप किसी की बातों पर विश्वास ना करें आप अपने मन से पूछें अपनी अंतर आत्मा से प्रश्ण करें और जो उत्तर मिलेगा वही सब से उचित होगा जब आप अपने मन अपनी अंतर आत्मा पर विश्वास करना सीख जाएंगे तो नीती ज्यान सब आपके भीतर से स्वतह उम्डेगा और यदि आप स्वयम पर ही विश्वास ना कर पाए तो धर्म ग्रंथों में लिखे श्लोब महापुर्शों की वानी मादा बिता की सीख या मित्रों का निर्देश कोई भी लाब नहीं दे पाएगा मेरे आपके हम सब के जीवन में एक दुविधा आती है या ये कहे कि सदा रहती कि सत्य क्या है असत्य क्या है अधिकतर मनुष्य सोचते हैं कि जिसे हमने अपने कानों से सुना जिसे अपनी आखों से देखा जिसे अपनी इंद्रियों से जाना वही सकते हैं क्या सच में? यही सत्य है? ये भी तो हो सकता है कि जिसे हमने देखा सुना जाना वो असत्य का प्ररूप हो? विचित्र पहली है ना? तो क्या मन में जो है वो सत्य है? नहीं, चुकि मन तो कल्पना को भी सत्य मान लेता है, तो सत्य है क्या? सोचिए सत्य को अच्छा मानता है और असत्य को बुरा, परन्तु क्या आपने कभी ये सोचा है? कि प्रतेख वस्तु, प्रतेख भाव का एक महत्व होता है, दोनों ही एक दूसरे के पूरक होते हैं. यदि काला रंग नहीं होगा, तो क्या श्वेत रंग की आभा का अनुभव होगा? यदि असत्य नहीं होगा, तो क्या सत्य के महत्ता का ज्ञान होगा? यदि बुरा नहीं होगा, तो क्या भले पर आपको विश्वास होगा? कुछ महत्वपूर्ण है, तो दोनों के मध्य का संतुलर है. बुरी से बुरी वस्तु, समय या भाव, कोई ना कोई स्वयम में शुब छिपाए रखती है. कभी काले गरश्ते मेगों को देखा है, उसके किनारे भी एक स्वरनम आभा होती है. उसी प्रकार, यदि आपके जीवन में बुरा समया, तो आपको अपने सच्चे मित्रों की पहचान हो जाती है. तो बुरे समय में निराश ना हो, उसमें भी कुछ शुब खोजने का प्रयास करना, और धीरे धीरे सब कुछ आपके जीवन में स्वतह शुब हो जाएगा. समय सर्व शक्तिशाली है, परन्तु सत्य उससे भी अधिक बलवान, हम सब कभी न कभी कही न कहीं किसी न किसी भय से सत्य को छुपाने का प्रयास करते हैं, और यहीं कहीं न कहीं सबसे बड़ा अधर्म हो जाता है, जिस प्रकार ज्वाला मुखी अंतता भूमी का बंधन तोड़कर बाहर आ जाता है, उसी प्रकार सत्य भी एक दिन सामने आ ही जाता है, चुकि नियती सत्य को समप्ष लाने का मार्ग धूंड ही लेती है. सत्य उस सूरज की भाती है, जिसे असत्य के घने मेग धक नहीं सकते। नियती नामक वायू असत्य के घने मेग को हटा के सत्य के सूरज को प्रकाशित कर ही देती है. असत्य रूपी अधर्म पर सत्य रूपी धर्म की विजय निश्चित है. संसार का सबसे बड़ा पाप क्या है? असत्य बोलना, हत्या कर देना, चोरी करना, या किसी का अपमान करना. संसार का सबसे बड़ा पाप है, किसी निर्बल को सताना. और संसार का सबसे बड़ा डंड भी उस निर्बल के मुख से निकली हाए है. आप देख रहे हैं, मैं क्या कर रहा हूँ? मैं लौः पिगला रहा हूँ. और ये लौः पिगलता है, इस चमड़ी की बनी धूनकी से निकली हावा से. तनिक सोचिए, एक मृत पशू की खाल से बनी धूनकी, इतने कठोर लोहे को भस्म कर सकती. ठीक उसी प्रकार, आप चाहे जितने भी शक्तिशाली क्यों न हो? यदि आपने किसी निर्दोश, किसी निर्बल को सताया, तो उसके मन से निकली हाव और उसका श्राब आपके जीवन को भस्म कर सकता है. अपराद, वो भावना है, जिसके कारण संसार में सदा दुख ही व्यापत रहता है. हम सब अपराधियों से घ्रिणा करते हैं. उन्हें कोस्ते हैं, परन्तु क्या कभी विचार किया है, कि कोई भी जन्म से अपराधि नहीं होता? तो ऐसा क्या कारण है, कि कोई इतना बुरा बन जाता है, कि वो बुराई की सीमाई ही पार कर जाए? कारण है कामना, यदि कामना पर नियंत्रन ना रखा जाए, यदि कामना को पूर्ण करने के लिए परिश्टन ना किया जाए, तो वो त्रिश्टना में बदल जाती है, और त्रिश्टना लालच में, और लालच छल में, और छल करते ही मनुष्य अपराध की ओर अपने पक बढ़ा देता है, इसलिए ये अत्यन तावश्चक है कि मन की कामनाओ पर नियंत्रन रहे, यदि मन पर नियंत्रन रहेगा, तो अपराध पर स्वयम ही नियंत्रन हो जाएगा, कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है, कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाएगा, कि उस शक्तिशाली से विवाद करने से बचने के लिए, आप मौन रह जाते हैं, मानता हूं, ऐसा करने से आप एक विवाद से बच जातें, एक संघर्ष से बच जातें, परन्तु ऐसा बचाओ, एक बड़े संघर्ष को जन दे देता है, कैसे? हमारा मौन रहना, अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है, और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुफ़फ करता है, और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है, एक के बाद एक, हम अन्यायम, अंचाहे रूप से समलित होते चले जाते हैं, तो इसका तोड़ क्या है? यह समझने के लिए यह जानना अवश्यक है, कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है, यह सामने वाले की शक्ति नहीं जो आपको रोकती है, यह आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है, हां, कभी कभी भय आपकी सुरक्षा अवश्य कर सकता है, परन्तु साथ साथ ये भी जानना आवश्यक है कि ये भै ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भै को निकाले और खुलकर अनीती का अन्याय का विरोध कीजी और फिर देखिएगा आपका मन कितना मुक्त कितना हलका अनुभब करेगा हम सब के जीवन में एक समस्या अवश्याती है कि किसके समक्ष जुका जाए और किसके समक्ष ना जुका जाए अधिकतर लोग ये कहते हैं कि एक स्वाभी मानी किसी के समक्ष नहीं जुकता तो कुछ लोग ये कहते हैं, कि जिसका आकार बड़ा होता है, वो जुका हुआ है विभिन मत हैं इस विशय में, परंतु सत्य क्या है? क्या आपने कभी सत्य को जानने का प्रयास किया? विचित्र पहेली है ना, वास्तविक्ता में ये सब परस्थिती जन्न है परस्थिती के अनुसार जुकना भी उचित है, और परस्थिती के अनुसार ना जुकना भी यदि आपको ऐसा लगे कि ये बात अनुचित है, आपके मन, आपकी आत्मा से ये स्वर उठे कि ये अनुचित है, तो ना जुकिए ऐसा करना आपकी आत्मा को उठा देगा और यदि आपको ऐसा लगे कि किसी की बात उचित है परन्तु अपनी आयू, अपने पद, अपने अहंकार के कारण उस बात को आप मान नहीं पा रहे तो तुरंद नदमस्तक हो जाई, तुरंद जुब जाई चुकि ऐसा करने से आपके अहंकार का आकार कम हो जाएगा और आपके व्यक्तित्व का कद और बढ़ जाएगा आप सबने अपने जीवन में एक कहावत तो सुनी ही होगी कि एक चुप सौ को हराए सुनी है ना, और इसलिए कई बार हम जीवन में चुप रहते हैं मौन रह जाते हैं, चुकि ये सत्य है कि एक मूर्ख के लिए मौन रहने से अधिक श्रियसकर उत्तर और कुछ भी नहीं हो सकता परंतु क्या जीवन में सदायव मौन रहना, सदायव चुप रहना, क्या उचित होता है नहीं, जहाँ पाप का बल बढ़ रहा है, जहाँ चल हो रहा है वहाँ मौन रहने से अधिक गंभीर अपराद और कुछ नहीं हो सकता मौन रहकर कदाचित आप समस्या से बच जाएं, परंतु आप संसार को समस्याव में उल्जा देते हैं इतिहास साक्षी है, कि पापियों के उद्दंडता ने संसार को इतनी हानी नहीं पहुँचाई, जितना की सज्जनों के मौन ने पहुँचाई यदि कोई मूर्क बोल रहा है, तो मौन रहना उचित है, परंतु यदि कहीं अपराध हो रहा है, छल हो रहा है, तो उठिये और विरोध कीजिए, चुकि आप भले ही न से, परंतु आप की आने वाली पीड़ी इस पाप के डंड को अवश्य सहेगी गर्व, अभिमान और अहंका, ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं, परंतु तीनों का अर्थ भिन्न होता है, और परिनाम भी, तीनों का आरंब प्रेम से होता है, स्वयम से प्रेम, परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है, और सफलता अभिमान जगाती है, यहां तक ठीक है, परंतु जब ये भावना अहंकार बन जाती है, तब वो समस्या बन जाती है, चूकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है, परंतु मनुश्य के लिए पहेली यही है, कि पहचाना कैसे जाए, कि अहंकार जग गया है, और उसका दमन अवश्यक है, इसका उत्तर मैं नहीं, आपका मन देगा, जब तक आप स्वयम से प्रसन है, जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं, तब तक भी, परंतु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए, तो सावधान हो जाईए, चुकि यही अहंकार है, जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है, सबके मन का सबसे बड़ा भै क्या है, सबसे बड़ा लालच क्या है, सबसे बड़ी चिंता क्या है, तनिक विचारिये, सब के मन का सबसे बड़ा भय, सबसे बड़ी चिंता है मृत्यू सभी सोचते हैं, सभी भय खाते हैं कि कहीं मृत्यू ना आ जाए सभी लालज करते हैं कि कुछ दिन और जीने को मिल जाए सभी आशा करते हैं कि वे कभी ना मरें और इसी मृत्यू के भै के कारण ही, आप उस जीवन की उपेक्षा कर देते हैं, जिसे आप जी रहे हैं। क्या कभी आपने सोचा कि आप मृत्यू से भैभीत क्यू होते हैं? क्यूकि आप जीवन में वो कर नहीं पाए, जो आप करना चाहते हैं, और जो आप करना चाहते हैं, वो कर पाना तभी संभव होगा। जब आप मृत्यू के भैसे निकलकर अपने जीवन के हर पल का उप्योग करना सीख जाएंगे, तो मृत्यू के भैसे बचने का केवल एक ही मार्ग है, एक ही मंत्र है, अपने जीवन के हर पल को जीओ। ये सत्य है कि एक दिन सब को मरना है, परंतु ये सत्य जानते हुए भी सब को अमर रहना, सदा जीवत रहना है, आप भी सदा जीवत रहना चाहते होंगे, अपने संतान और उनकी संतान को आनंद करते देखना चाहते होंगे अपना व्यपार बढ़ते देखना चाहते होंगे परंतु बड़े बड़े ग्यानियों ने तो यही कहा है कि कोई भी अमर नहीं किसी ना किसी रूप में कोई रोग, विनाश या मृत्यू आपको पकड़ ही लेंगे परंतु यदि मैं आपसे कहूँ कि आप अमर हो सकते हों आप सदा जिवित रह सकते हों तो क्या आप मेरा विश्वास करेंगे? नहीं जानते हैं ये दिया क्या कर रहा है? ये दिया अमर हो रहा है अपनी लौ से अनेग दिये चलाएगा हाँ, कुछ समय पर शाथ ये स्वयम बुझ जाएगा परंतु अपना प्रकाश जीवित रखेगा और यही सीधा सा रहस्य है अमर होनेगा चुकि दीपक का अस्तित्व उसके प्रकाश से है प्रकाश नहीं तो दीपक समा और यदि प्रकाश जीवित रहेगा तो दीपक का लक्ष पून हो जाएगा उसी प्रकार मृत्यू तब नहीं होती जब शरीर मरता है मृत्यू तब होती है जब हमारी सोच हमारी विचारधार हमारा ग्यान हमारा सम्मान मर जाता इसलिए अपने ग्यान, सोच और प्रेम को बाटे ठीक इस दीपक की भात जिससे कई दीपक चलें और वो कुछ और दीपक चलाएं और आप सदा सदा के लिए अमर हो जाएं स्मरन और मरन सुनने में दोनों शब्द एक जैसे प्रतीत होते है परंथ अपने जीवन के प्रारंग से स्मरन कीजी तो सबसे पहले आपको किनका स्मरन होता है उनका जिसने आपके जीवन को आनन्द से भर दिया प्रसन्नता के पलों से भर दिया या उनका जिसने आपके जीवन को कश्टों से भर दिया, जो भी इस संसार में आता है, उसे एक न एक दिन तो जाना ही है, परन्तु जो केवल अपने लिए जीता है, उनका केवल मरन होता है, परन्तु जो जो दूसरों के लिए जीते, उनका सदा स्मरण होता है, और जिनका स्मरण होता है, वो मृत्यों के बाद भी नहीं मत्याँ, कर्म हमारे जीवन का एक अभिन भाग है, कर्म सभी करते हैं, परन्तु क्या कर्म करने से पूर एक बार विचार करते हैं, क्या सोचते हैं, कि प्रतेक्रिया की प्रतेक्रिया अवश्य होगी, और वो किसी और कर्म, किसी और भल को जन देगी, ये जुला एक बार जुलाओ, तो लोट कर अवश्य आएगा, उसी प्रकार हमारे कर और उसके फल लोट कर आते हैं, हल से स्मरन हुआ, इस रिक्ष के आम बड़े मीठे हैं, इस रिक्ष को बोने वाले ने, कदाचित इसके फल खाने की इच्छा नहीं की होगी, यदि की हो भी, तो आवश्यक नहीं कि उसने इसके फल खाए हूँ, परन्तु मैं खा रहा हूँ, वर्षों पहले, किसी ने यहां आम बोह, यदि वो काटे बोता, तो कदाचित वो पाओं में चुपते, कभी कभी हमारी पिछली पीड़ी के कर्मों का फल हम खाते, और हमारे कर्मों का फल हमारी संतती भुगतती है, कर्म करते समय फल की चिंता करना ना करना ये प्रतियेक व्यक्ति विशेश का अधिकार है, परन्तु वो फल बो रहा है, या काटे उस पे विचार कर लेना उसका कर्तव्य है, च्यूकि मीठा फल मिलेगा या काटों का दंच सहना पड़ेगा, ति ये तो आज आपके बोए पर निर्भर करता है, नियती केबल ये निर्धारन करती है, कि उसे आप भोगेंगे, या आपका भविश्य आप जानते हैं कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं प्रतीक्षा कर रहा हूं कि कब इस व्रिक्ष पर फल लगेंगे और मैं उन मीठे फलों के रस को चकपाऊंगा। हसी आगई ना आपको, आप भी सोच रहे होंगे कि भला कौन सा मूर्ख बबूल के पेड़ को बोकर आम खाने के इच्छा रखता है। यदि काटे बोए हैं, तो फल नहीं, काटे ही मिलेंगे। देखा, रक्त बह गया। ठीक ऐसा ही हमारे कर्मों के साथ होता है। हमारे बुरे कर्मों का भल कभी शुब नहीं हो सकता। जो हाथ असमिता लूटने को आगे बढ़ेंगे। उन हाथों को कटना होगा। जो दृष्टी बुरी बनकर स्त्री पर पड़ेगे। उन्हें अंजान नहीं, रक्त के अश्रभोगने होंगे। जिसने अपने जीवन में च्छल किये, उसे अपने ही च्छल के भार तले, तब कर मिट जाना होगा। समय रहते जिसकी आँखे नहीं खुले, समय उसकी आँखे बंद कर देता है। एक मनुष्य सदैव शान्ती और अपनी स्वतंतरता चाहता है। परंदु जैसे उसे ये अधिकार मिलता है, वो दूसरों का प्रभुत्व छीन लेना चाहता है। वो उनका अधिकार, उनकी स्वतंतरता को छीन लेना चाहता है। वो ऐसा अपने आनन, अपने लाब के लिए करता है। अपने लाब के लिए वो दूसरों का शोशन करता है। जो आलोचना नहीं करता, उन पर अधर्म करता है। परंदु वही मनुष्य एक बात का स्मरन रखना भूल जाता है। कि उसके कर्म ही उसे उसका फल भी देंगे उसका प्रारब उसे उसके मनतव्वे तक अवश्य ले कर जाएगा वर्शा का जल चाहे सागर में मिले या माठी में परंतु समय की सूर की किरण उसी जल को वश्व में परिवर्थित भी कर देती है इसलिए किसी भी मनुष्य की विनम्रता का इतना अधिक लाब न उठाएं कि वो उग्र हो थे हम में से ऐसा कोई नहीं जिनकी परचाई उनसे दूर रहती है हमारी परचाई सदयव हमारे साथ रहती है कदाचित हमारी परचाई हमारे कर्मों के फलों का संकेत है कदाचित इसी कारण कई बार हमें अपनी परचाई से भय भी लगता है परन्तु इस भय से निवारन पाने का एक साधन अवश्य है वो है सूर की ओर मुख करना या किसी प्रकाश के स्रोत की ओर मुख करना चुकि तब हमें हमारी परचाई दिखाई नहीं देती यदि इसे जीवन के संदर्व में देखें तो ये प्रकाश का स्रोत शुब कर्मों की चेतना है यदि आपके मन में शुब कर्म करने की इच्छा है तो आपको कभी भी अपने कर्मों के भल का भय नहीं होगा चुकि यदि आपका मन शुद्ध होगा तो आपके कर्म शुद्ध होंगे और शुद्ध कर्मों का भल कभी अशुद्ध नहीं हो सकता मनुष्य बिना मित्र और मित्रता के सुख पूर्वक नहीं रह सकता बालक हो या व्रिद, ग्रहस्त हो या ग्रहत्यागी सन्यासी, कभी हो या योद्धा बिना मित्रों के किसी का जीवन नहीं चल सकता यदि ये संबंध इतना आवश्यक और शक्तिशाली है तो उसके उत्तरदाइत्व भी आवश्यक हो जाते हैं परंतु प्रश्ण ये उड़ता है कि मित्र कौन होता है आप कहेंगे कि मित्र वो होता है जो सदा हमारा साथ दे हमारे सुख में आनंद मनाए हमारे दुख में हमारा सहारा बने हमारे विरोधियों का शक्त्रू हो जाए वो यही न परन्तु क्या वास्तविक्ता में मित्र की पहचान यही होती है मित्र के लिए अवशक है कि अवशक्ता पढ़ने पर वो आपका विरोध करें यदि आप सच्चे मित्र हैं यदि आपका मित्र मुर्तवर्श जान भूच कर या किसी कुचक्र में फसकर कोई अनुचित कार करने जा रहा है तो आपका कर्तव बनता है कि सबसे पहले आप उसे वो कार करने से रोकें उसका विरोध करें चुकि यदि मित्र ने कुछ अनुचित किया तो आप भी स्वयम को अपयश का भागिदार बनने से नहीं रोक पाएंगे हम सभी के जीवन के लिए मित्रता बड़ी महत्वपून है हम सभी अपने जीवन में अपने अपने मित्र चुनते हैं मित्र वो होता है जिसके साथ रहने में जिसके साथ समय बिताने में आनंद मिले किंतु क्या मित्रता का अर्थ केवल इतना ही है मित्रता होनी चाहिए जल और दूद की भादी जो एक साथ सदा मिल जाते हैं एक आकार हो जाते हैं जब दूद उबलता है तो जल भाप बनकर उड़ता है ताकि दूद का अस्तित्व बना रहे जब ये मिश्रण उफनता है तब दूद पात्र से पहले गिरता है ताकि वो जल को बचा सके मित्रता भी इसी प्रकार होती है किन्तु यदि दूद में तनिक भी खटास आ जाए तो वो दूद को फार देती है ठीक इसी प्रकार यदि मित्रता में संदेह आ जा तो वो मित्रता को समाप कर देता है इसलिए मित्र बनाएं किन्तु जूटे संदेह से साउधान रहें हम सभी बच्पन से ये सुनते आए हैं कि अच्छे मित्र हमारे जीवन को पूर्ण तह परिवर्तित कर सकते हैं है ना अच्छे मित्र परंतु कौन जिनसे आप प्रश्न पूछें और वो मित्र बिना किसी पक्षपात के भैरहित होकर बिना किसी लालच के आपको उचित उत्तर दे परंतु सबके समक्ष ये समस्या आ जाती है कि आज के समय में ऐसे मित्र मिलना दुरलब है वो तो होते ही नहीं परंतु मैं आपको एक बात बताता हूँ हम सब के पास एक ऐसा मित्र होता है बस हम उसे पहचान ही नहीं पाते वो है दर्पन दर्पन के समक्ष खड़े होकर आप स्वयम से पूछी कि यदि आज आपका अंतिन दिन होता तो क्या आप वही करते जो आप कर रहे थे आपको उत्तर मिले या ना मिले परंतु आपके दिशा अवश्य बतले इसलिए आप से अतरिक आपका सबसे घनिश्ट मित्र सबसे अच्छा मित्र और कोई नहीं संसार में सबसे बड़ा संबंद कौन सा है अब आप पूछेंगे कि ये कैसा प्रश्ण हुआ इसका उत्तर तो बड़ा सरल है यही न परन्तो इस प्रश्ण के भी कई उत्तर है कोई कहेगा माता और पुत्र का संबंद तो कोई कहेगा पिता पुत्री का संबंद परंतु तनिक गहराई से देखेंगे तो पाएंगे कि ये सारे संबन्द या तो जन्व से जुड़े होते या समाज में बना दिये जाते या फिर किसी अकांग्षा के चलते बनते तो सबसे बड़ा संबन्द कौन सा होता है उलज गए ना सबसे बड़ा संबन्द होता है मित्रता का चुकि मित्र हम स्वयम चुनते जिसमें ना कोई अकांग्षा होती है ना ही कोई स्वार्थ छिपा होता है यदि कुछ होता है तो केवल साथ का आनन अपने बीते दिनों को स इसमरन कीजी जब आप घर से बाहर निकलते होंगे तो सबसे पहले किसका स्मरन होता था? मित्र का, परंतु जैसे जैसे मनुष्य बड़ा होता जाता है, सफल होता जाता है, मित्र छूटते जाते और फिर वो अपनी आए, अपने जीवन के स्तर के अनुसार मित्रता करने लगता है, उसके मन में ये विचार आ जाता है कि मित्रता बराबरी वालों से ही होनी चाहिए हमें बराबर करती है इसलिए नए मित्र वश्य बनाई परंतु अपने पुराने मित्रों को भूलिएगा मत आप किसे मित्र मानते हैं? उसे जो आप से मीठा बोले और शत्रू किसे मानते हैं? उसे जो आप से कड़ुआ बोले नहीं शत्रता और मित्रता दोनों का निर्णय उनकी बातों से नहीं होता कभी कभी मीठा बोलने वाला आपका शत्रू हो सकता है और कभी कभी कड़ुआ बोलने वाला आपका मित्र ठीक उसी भाती जैसे मीठा सोम रस हानिकारक होता है और कड़वी औशधी लाब दायत इसलिए किसी को भी उसके शब्दों से नहीं उसके कर्मों से पहचानी है चुकि मनुष के कर्म ही उसकी पहचान होती कि वो शत्रू है या मित्र संसार में सबसे अधिक विनाशक क्या होता होगा लालच नहीं, कामना नहीं, प्रोद नहीं तो फिर सबसे अधिक विनाशक आपका अंत चाहने वाला शत्रू होता होगा यहीं सोच रहे हैं न तो इसका उत्तर भी है नहीं, संसार में सबसे अधिक विद्वनसक यदी कोई है तो वो है एक मूर्क या धूर्थ मित्र कहते हैं कि क्रोधित बैल के सामने से और बिगड़े होए अश्व के पीछे से नहीं जाना चाहिए अन्यथा चोट लगनी निश्चित है परन्तु एक भूर्थ और मूर्क मित्र की ओर किसी भी दिशा से जाना कुछ इत नहीं चुकि एक भूर्थ और मूर्क मित्र उस नर्भक्षी पशु के समान होता है जो समीब आने वाले का नाश ही करेगा पूर्थ या मूर्क मित्र से बुद्धिमान शत्रू हर परिस्थिती में अधिक्ष्वयासकर है इसलिए मित्रता करते समय सावधान अवश्य रहिए हमारे जीवन में दो प्रकार के विक्ति होते हैं पहला मित्र और दूसरा शत्रू मित्र हमें भाते हैं और शत्रू से हमें घ्रिणा होती है मित्रों के लिए हम अपने प्राणों पर खेल जाते हैं और शत्रों के प्राण लेने पर तुले रहते हैं यही होता है न परंतु मित्र कौन है और शत्रू कौन इसकी परिभाशा जान लेना भी महत्वपूर्ण है कभी कभी हमारे मित्र हमारी हां में ना करते हैं हमारे इच्छा पूर्ती में बाधा बनते हैं और कभी कभी हमारे शत्रू हमारी इच्छा पूर्ती में हमारे सहयोगी होते हैं तो एक मित्र हमारे मार्ग में बाधा क्यों बनेगा और एक शत्रू हमारे मार्ग से काटा क्यों हटाएगा चुकि कभी कभी हमसे अधिक हमारे शत्रू और मित्र हमारा भविष्य देख सकते हैं इसलिए यदि शत्रू और मित्र को पहचानना है, से पहले अपने भविश्य को देखिए, कि कौन उसे सार्थक करने में सहयोग करता है और कौन असहयोग। यही शत्रू और मित्र की परिभाशा है। हमारे जीवन में दो संबंधों का बड़ा महत्व है, चुकि दोनों सीधे हृदे से जुड़ते हैं, एक मित्रता और दूसरी शत्रूता। तदे से जुड़ने वाली मित्रता और शत्रूता अधिकतर हमारे वचनों से जन्म लेते हैं। जब हम सफलता के कारण अधिक उत्साह में होते हैं, या किसी हानी के कारण आकरोश में होते हैं, उस समय हमारे वचनों पर हमारा नियंत्रण नहीं रह पाता है। ऐसी स्थिती में हम कुछ ऐसा बोल जाते हैं कि सामने वाला उसे हमारा अहंकार समझकर हमसे मित्रता तोड़ देता है या अपना अपमान समझकर हमसे शत्रता साध लेता है प्रोध उस उबलते जल के समान होता है जो शत्रू को जला पाए या ना जला पाए उन्तु वो स्वयम को भाब बना कर अवश्य मेश्ट करता रहता है इसलिए मुख से वचन निकालने से पूर श्रयासकर यही है कि उसे आत्मा के तराजू में तौल लिया जा चुकि एक पल में निकला हुआ वचन कई जन्मों तक दंड बन सकते हैं शान्ती किसे नहीं चाहिए मानव युद्ध भी शान्ती के लिए ही करता है और संधी भी आप मैंसे कुछ कहेंगे कि आगे बढ़ने के लिए सदा संधर्ष ठीक नहीं होता संधी का मार ठीक है क्योंकि शक्ति शाले को परास्त करने के लिए हमारी भी शक्ती का शय होता है वो शक्ती जिसे हम विकास में लगा सकते हैं परन्तु शक्ति शाली से मित्रता करने से पूर क्या ये जान लेना उचित नहीं कि शक्ति शाली का मनतव ये क्या है कहीं उस संघर्ष से बचकर हम एक बड़े उद्पात को तो जन नहीं दे रहें चुकि सर्प से मित्रता आपको शान्ती नहीं देती अपितु सर्प को अफसर देती है कि भविश्य में वो आप दस सके हम सब मित्रों के साथ रहना चाहते है शत्रू से दूर रहना चाहते है क्यों? क्योंकि हमें जीवन में आनंद पाना है जीवन में आगे बढ़ना है स्वयम को संपन देखना और यदि किसी से भी आप पूछेंगे कि जीवन में सफलता पाने के लिए सबसे अधिक अवशक्ता किसकी होती है तो हर एक आपको लगबग एक ही उत्तर देगा सफलता प्राप्त करने के लिए आपको सच्पे मित्रों की अवशक्ता होती है परन्तु यदि आपको और अधिक सफल होना है तो आपको केवल मित्रों की नहीं शत्रू की अधिक अवशक्ता है अब आप कहेंगे ये मैंने कैसी बात कर दी तनिक स्वयम सोचे जब भी संकट आता है तो मित्र क्या करते हैं आपकी सहायता करने के लिए आपके साथ खड़े हो जाते हैं और संकट के समय में शत्रू और बड़ा संकट बनकर हमारे समक्ष खड़े हो जाते हैं मित्र हमें सहायता देते हैं अपनी शक्ती देते हैं परन्तु शत्रू आपके भीतर छिपी शक्ती को बाहर लाता है आपको और अधिक बल्वान बनाता हमारे जीवन में मित्र और शत्रू बड़े मायने रखते हैं मित्र वो जो हमारा हित चाय जो हमारे सुक तुक में हमारी सहायता करे हमारा साथ दे कुछ मित्र जन्म से होते हैं, कुछ मित्र हम स्वयम बनाते हैं, कुछ मित्र परिवार में मिल जाते हैं, तो कुछ मित्र जीवन की यात्रा में परंतु शत्रू शत्रू हमें जीवन में कभी भी मिल जाते परंतु क्या आपने कभी सोचा कि वास्तविक्ता में आपका सबसे बड़ा शत्रू है कौन आपका सबसे बड़ा शत्रू आपके भीतर छिपा बैठा है और वो है आपका क्रोध आप जिनसे रुष्ट होते हैं, उन पर क्रोद करते हैं, उन्हें हाँनी पहुचाने का प्रयास करते हैं परण्तुतनिक शांत मन से सोची हैं, जिनें आप हानी पहुचाना चाहतें, ऐसा करने से पूर्ग आप स्वयं भीतर से जलते हैं क्रोध एक सुलकते हुए अंगारे के समान होता है जिससे आप अपने शत्रू को जलाकर भस्म कर देना चाहते हैं परंतु ऐसा करने से पूर आपको स्वयम उस सुलकते हुए अंगारे को उठाना पड़ता है और शत्रू से पहले स्वयम को जलना पड़ता है उसकी पीडा सेहनी पड़ती तो यदि आपको अपने शत्रों से मुक्ती पानी है तो पहले आप स्वयम के क्रोध पर नियंत्रन करना सीखिए हमारे जीवन में मित्र और शत्रू बड़ा महत्प रखते हैं यदि गंभीरता से सोचा जाए तो ऐसा कोई शड़ नहीं जब हम अपने मित्रों के बारे में ना सोचते हों या फिर अपने शत्रों के बारे में हमारा हर कार या तो हमारे मित्रों के हित के लिए होता है या फिर हमारे शत्रों के अहित के लिए हम हर स्थान या तो अपने मित्रों के साथ होते हैं या फिर अपने शत्रू के साथ कोई नहीं चाता कि उनका शत्रू प्रसन्न रहे हर कोई अपने शत्रू को नश्ट कर देना चाहता है और ऐसा करने के लिए वो हर संभव प्रयास करता है, उसे आर्थिक, मानसिक और शारिरिक हानी पहुचाने का प्रयास करता है परन्तु यदी मैं आज आपको ऐसा मंत्र सिखाऊं, जिससे आप अपने शत्रू को सदा के लिए नश्ट कर दें तो और वो मंत्र है मित्र बनाना, अपने सभी शत्रू को अपना मित्र बना लीजिए और आपके सारे शत्रू स्वता ही समाप्त हो जाएंगे हमारा सबसे बड़ा शत्रू कौन है? आप मेंसे कुछ कहेंगे कि जो हमारा विनाश्चा है तो कुछ कहेंगे कि जो पीट पीछे प्रहार करें आप मेंसे कुछ ये भी मानते हैं कि जो हमारे परिवार की शांती को भंग करे वो हमारा शत्रू है और कुछ ये भी मानते हैं कि जो हमारे सामाजिक सम्मान को समाप्त कर दे वो हमारा सबसे बड़ा शत्रू है ना परणतु सत्य इन सबसे भिन्न है हमारा सबसे बड़ा शत्रू हमारे सबसे निकड रहता है या कहें हमारे भीतर रहता है कौन है ये शत्रू? वो शत्रू है हमारा मन हमारा मस्तिष्ट चुकि ये हमें किसी भी शण उचित से अनुचित की ओर धर्म से अधर्म की ओर धकीलता है ये एक शण में हमारा परिवार तोड़ सकता है हमारी प्रतिष्ठा भंग कर सकता है इसलिए यदि सफल होना श्रेश्ट होना तो अपने मन पर नियंतरन रखना सीखिए यदि मन अनुशासित हो तो उससे अधिक सिर्जन कोई नहीं कर सकता और यदि मन अनुशासित ना हो तो उससे अधिक विद्वन्स कोई नहीं कर सकता यदि मन में हार हो तो आपको कोई जिता नहीं सकता और यदि मन में जीत की लगन हो, तो आपको कोई हरा नहीं सकता कभी किसी के यहां अत्थी बन कर गए हो क्या आप एक्षाय होती हैं आपकी कि आपका स्वागत हो, सम्मान हो यही न अवश्य कि आपका सतकार करने वाला मन से ऐसा कर रहा है या उसके मन में कोई खोट है कहीं वो धूर्थ तो नहीं चुकि धूर्थ का सतकार भी विनाशकारी ही होता है फिर से एक प्रशन उठता है कि धूर्थ को पहचाने कैसे कभी सर्प को देखा है उसके निकट जाओ तो फुपकारता है तूर रहने की चितावनी देता है और यदि वही सर्प आपके निकट आकर नृत्त करने लगे तो विचित्र नहीं लगेगा आपको लगेगा ना उसी प्रकार किसी के स्वभाव में यही विचित्रता आना दूर्तता का लक्षण है दूर्तता से आपको ठगने वालों का भी सबसे बड़ा लक्षण यही होता है कि वो आप से अपने स्वभाव के विपरीद व्योहार करते है जो आप से अधिक मीठी बाते करे और अत्यधिक विनय दिखाए तो उससे सावधान हो जाईए चुकि मित्र दिखावा नहीं करते और अत्यधिक प्रेम का दिखावा करने वाले मित्र नहीं होते अति विनयम धूर तस्या लक्षणम